दोस्तों, मैं हूं ISHAQ Abbasi और आज की इस वीडियो में हम direct into indirect के पार्ट 2 में प्रोनाउंस की तब्दीली के बारे में सीखने जा रहे हैं। आपको प्रोनाउंस के तमाम केसेस के नाम मैं आपको बता देता हूं, जिसमें सबसे पहले नॉमिनेटिव केस आता है। नॉमिनेटिव केस में फर्स्ट पर्सन आई और वी शामिल है, जबकि सेकंड पर्सन यू शामिल है, और थर्ड पर्सन में ही, शी, इट, दे या किसी शख्स का या किसी औरत का या किसी चीज़ का नाम शामिल होता है। दूसरे नंबर पर ऑब्जेक्टिव केस है, जिसमें फर्स्ट पर्सन आई का मी और वी का अस शामिल होता है, और इसी तरह सेकंड पर्सन यू का यू ही रह जाता है। और ऑब्जेक्टिव केस का थर्ड पर्सन में ही का हिम, शी का हर, इट का इट और दे का देम बन जाता है। तीसरे नंबर पर दोस्तों पोजेसिव नाउन आते हैं, जिसमें फर्स्ट पर्सन आई का माई और माइन होता है, जबकि वी का अवर और अवर्स बन जाता है। इसी तरह पोजेसिव नाउन में सेकंड पर्सन यू का यूअर और यूअर्स हो जाता है। दोस्तों पोजेसिव नाउन में थर्ड पर्सन ही का हिज और हिज, इसी तरह शी का हर और हर्स, इट का इट्स और फिर दोबारा इट्स, इसी तरह दे का देयर और देयर्स शामिल हैं। अब हम रिफ्लेक्सिव नाउन के बारे में भी जान लेते हैं, जिसमें फर्स्ट पर्सन आई का माई सेल्फ, वी का आवर सेल्फ और इसी तरह सेकंड पर्सन का यू और यू का योर सेल्व्स या योर सेल्फ, और इसी तरह थर्ड पर्सन जो कि रिफ्लेक्सिव नाउन में ही का हिमसेल्फ, शी का हर सेल्फ, इट का इट सेल्फ और दे का देमसेल्व्स शामिल है। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि प्रोनाउंस को direct into indirect में कैसे बदलते हैं। इसके लिए एक सिंपल फार्मूला है जिसकी मदद से हम प्रोनाउंस को आसानी के साथ बदल सकते हैं। इसके लिए आपको एक वर्ड जो कि एस ओ एन सन याद करना पड़ेगा। अब मैं आपको बताता हूं कि लफ्ज़ सन से हम किस तरह रिपोर्टेड स्पीच में प्रोनाउंस की तब्दीली कर सकते हैं। अब आपकी थोड़ी सी तवज्जो की ज़रूरत है। एस ओ एन सन का पहला लेटर एस है। एस से मुराद सब्जेक्ट है, यानी रिपोर्टेड स्पीच में मौजूद किसी भी फर्स्ट पर्सन जैसे कि I, we, my, our, me, us, myself और आवर सेल्फ वगैरह को रिपोर्टिंग स्पीच के सब्जेक्ट के साथ बदला जाता है।
दोस्तों, अगर आप रिपोर्टिंग स्पीच और रिपोर्टेड स्पीच के बारे में जानना चाहते हैं तो इस पर मैं direct into indirect part 1 वाली वीडियो बना चुका हूं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब हम एक एग्जाम्पल की मदद से फर्स्ट पर्सन की तब्दीली के बारे में जान लेते हैं। She says to me I am learning my lesson. अब हम इसी जुमले को indirect में चेंज करते हैं। सबसे पहले she says to me, फिर कॉमर्स को ख़त्म किया और इसकी जगह पर हमने डैट लगाया। फिर आई को रिपोर्टिंग स्पीच के सब्जेक्ट जो कि शी है इसके साथ बदल दिया। अब आई की जगह पर शी आ गया। अब चूँकि शी आ चुका है तो इसलिए इसके साथ एम नहीं लगाया जाता, बल्कि अब हम इसके साथ इज़ लगाएंगे। तो अब जुमला बन गया
She is learning.
दोस्तों, अब इसी तरह फर्स्ट पर्सन माई है और ये प्रोनाउन की पोजेसिव हालत है, इसलिए पोजेसिव हालत को शी की पोजेसिव हालत के साथ ही बदलेंगे। अब हम देख लेते हैं कि शी की पोजेसिव हालत क्या है। दोस्तों, यहाँ पर शी की पोजेसिव हालत हर है, इसलिए अब माई की जगह पर हर का इस्तेमाल होगा। तो अब ये जुमला कुछ यूं बना, she says to me that she is learning her lesson.
दोस्तों, आप लोग इसी तरह फर्स्ट पर्सन वी पर भी एक जुमला लिखकर ख़ुद से प्रैक्टिस करें। अब हम बात कर लेते हैं कि सेकंड पर्सन यू को किस तरह तब्दील किया जाता है। इसके लिए अब हमें फिर वर्ड एस ओ एन का सहारा लेना पड़ेगा। अब हम देख रहे हैं कि वर्ड एस ओ एन में दूसरा लेटर ओ है और ओ से मुराद ऑब्जेक्ट है, यानी रिपोर्टेड स्पीच के सेकंड पर्सन को रिपोर्टिंग स्पीच के ऑब्जेक्ट के साथ तब्दील किया जाता है। दोस्तों, अगर रिपोर्टिंग स्पीच में ऑब्जेक्ट ना हो तो फिर आपकी मर्ज़ी है कि आप second person you, your, you और योर सेल्फ को थर्ड पर्सन या फर्स्ट पर्सन दोनों में से किसी एक के साथ तब्दील कर सकते हैं, जैसा कि he says you are doing your work. अब हम इसी जुमले को indirect में बदलने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले ही सेज और फिर हमने कोमास को ख़त्म किया और डैट लिखा। अब हम इसको फर्स्ट पर्सन आई के साथ बदल देते हैं। अब यू की जगह पर आई और आर की जगह पर एम, फिर डूइंग लगाया, फिर यूअर जो कि पोजेसिव हालत है। अब हमने आई की पोजेसिव हालत यूअर की जगह पर लगाई तो बन गया माई और बाद में लिख दिया वर्क। अब ये जुमला Direct से indirect बन चुका है।
दोस्तों, अब हम एक ऐसा जुमला लेते हैं जिसमें हम ये देखेंगे कि सेकंड पर्सन यू को ऑब्जेक्ट के साथ कैसे बदला जाता है।
I say to him you are a good student. अब हमने पहले रिपोर्टिंग स्पीच वैसे की वैसे लिख ली, यानी आई से टू हिम, फिर कॉमर्स को ख़त्म किया और डैट लगाया। अब हमारे पास रिपोर्टिंग स्पीच में ऑब्जेक्ट हिम मौजूद है, इसलिए यू की जगह पर हिम की नॉमिनेटिव हालत यानी ही का इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि यू यहाँ पर ख़ुद नॉमिनेटिव हालत में है। जब हमने ही लगा लिया तो अब हम ही के मुताबिक is as a helping verb इस्तेमाल करेंगे। बाकी अ गुड स्टूडेंट वैसे का वैसा आ जाएगा। इसी तरह हम बात कर लेते हैं कि थर्ड पर्सन प्रोनाउंस को किस तरह Direct से indirect में बदला जाता है। तो इसके लिए हमें फिर एक बार लफ्ज़ एस ओ एन को देखना पड़ेगा। अब लफ्ज़ एस ओ एन में तीसरा लेटर एन है, जिसका मतलब है नो चेंज, यानी रिपोर्टेड स्पीच में हम किसी किस्म की कोई तब्दीली नहीं करेंगे। दोस्तों, थर्ड पर्सन्स बहुत सारे हैं, मैं आपको एक लफ्ज़ शी की एग्जाम्पल दे देता हूँ, बाकी आप खुद प्रैक्टिस कर लीजिएगा। अगर मैं तमाम वर्ड्स के बारे में आपको बताने लगूँ तो शायद वीडियो का दौरानिया बहुत ज़्यादा हो जाएगा। अब हम एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। He says to me she is a good teacher. दोस्तों, ही सेज टू मी को बिल्कुल वैसे का वैसा लिख दें, फिर कॉमर्स को ख़त्म किया, इसकी जगह पर हमने डैट लिखा। अब हमने कोई चेंजिंग नहीं करनी, इसका मतलब है कि हमने जुमला वैसे का वैसा लिख दिया, she is a good teacher. दोस्तों, रिपोर्टेड स्पीच में हमें और भी बहुत सारी तब्दीलियां करनी पड़ती हैं, जिसमें टेंस को चेंज करना और कुछ मखसूस वर्ड्स को बदलना वगैरह शामिल है, जिसके बारे में हम direct into indirect के बकिया पार्ट्स में डिस्कस करेंगे। तो आज की वीडियो आप लोगों को कैसी लगी है? उम्मीद है आपको फ़ायदा हुआ होगा। अगर आपको आज की वीडियो से फ़ायदा हुआ है तो दोस्तों जाते हुए एक लाइक लाजमी कीजिएगा। बाकी मैं हमेशा कहता हूँ, keep practicing, keep smiling and keep improving.